जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर टीजीटी का एक जो प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं टीजीटी के लिए। 125 प्रश्न यहाँ पर हल करेंगे तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये आपके क्वेश्चन है, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। ये अपना प्रैक्टिस सेट है, आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रैक्टिस सेट दो है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन आंसर है, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुँचे। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, रामवृक्ष बेनीपुरी द्वारा लिखित गेहूं और गुलाब में गुलाब किसका प्रतीक है? तो यहाँ पर आपके लिए बताना है गुलाब जो है यहाँ पर किसका प्रतीक है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है, कला और संस्कृति। क्वेश्चन नंबर दो आपसे यहाँ पर पूछा गया है, जिस छंद के प्रथम तथा तृतीय चरण में बारह बारह मात्राएं तथा द्वितीय और चतुर्थ चरण में सात सात मात्राएं होती हैं, साथ ही सम चरणों के अंत में चरण होता है, वह छंद है। वह कौन सा छंद है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो में बताना है, वह कौन सा छंद है। तो दो का राइट आंसर है बरवैया, विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तीन पूछा है कि हानूस नाटक के रचनाकार कौन है। हानूस नाटक है जो इसकी रचनाकार आपसे यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर तीन और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, और इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर तीन का वह आपका विकल्प नंबर सी यानी कि भीष्म साहनी। भीष्म साहनी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। भीष्म साहनी का प्रथम नाटक हानूस है। और क्वेश्चन नंबर चार क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर चार है आदिकाल के लिए बीज वपन जो नामकरण किसने किया है। तो बताना है आदिकाल को बीज वपन जो नामकरण किया है किसने किया है। तो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर होगा महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पांच आपसे पूछा है, संसद से सड़क तक की रचनाकार कौन है? मुक्तिबोध, धूमिल, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना या लीलाधर जगुड़ी। क्वेश्चन नंबर पांच है, राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी धूमिल आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प number B right answer. Question number छह, शिवा बावनी की रचनाकार कौन है? शिवा बावनी की रचनाकार आपको यहाँ पर बताना है। तो आपका क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर बी यानी कि भूषण आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से कौन कथाकार नहीं है? कथाकार नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो कथाकार नहीं है, तो क्वेश्चन नंबर सात का आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तो आपका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर सात का विकल्प नंबर सी यानी कि निर्मला जैन। निर्मला जैन आपका सही आंसर होगा। त्रिवेणी में किन तीन महान कवियों की समीक्षा प्रस्तुत की गई है? त्रिवेणी में बताना है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा गया है त्रिवेणी में किन वह तीन कवि हैं जिनकी समीक्षा प्रस्तुत की गई। तो आठ का राइट आंसर विकल्प नंबर बी जायसी सूर तुलसी। जायसी सूर तुलसी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस है कि गद्य पद्य मिश्रित काव्य को कहते हैं।
तो गद्य पद्य मिश्रित काव्य को जो कहते हैं, क्वेश्चन नंबर दस का सही सॉरी नौ का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी यानी कि चंपू काव्य आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस है, राजा निर्वंशिया कहानी के लेखक हैं, तो इस कहानी के लेखक कौन है? तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर है, कहानी के लेखक हैं कमलेश्वर। यहाँ पर 125 क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट करेंगे, आखिरी में आपको बताना है कितने क्वेश्चन आपसे यहाँ पर सही बने हैं, तो आप जो है बताएंगे कि कितने क्वेश्चन यहाँ पर आपसे सही बने। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या पूछा गया है, निर्वेद स्थायी भाव है किसका है, रौद्र रस का, करुण रस का, शांत रस का या भयानक रस का? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर है आपका शांत रस का, शांत यानी कि विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। जगत शब्द के चतुर्थी एक वचन का रूप है, जगत शब्द के चतुर्थी एक वचन का रूप है क्या है, यहाँ पर बारहवां में आंसर बताना है, तो बारह का राइट आंसर होगा जगते, जगते आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तेरह पूछा गया है कि कलई खुलना मुहावरे का अर्थ क्या है, कलई खुलना मुहावरे का अर्थ क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर बताना है, तो आपका राइट आंसर होगा भेद प्रकट होना, भेद प्रकट होना, कलई खुलना मुहावरे का अर्थ है भेद प्रकट होना। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर चौदह है, नौ दो ग्यारह होना, तो इसका तो सभी से आंसर आना चाहिए, नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का अर्थ जो है वह क्या है, तो चौदह का आपका जो सही आंसर होगा वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर चौदह का विकल्प नंबर सी यानी कि भाग जाना। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पंद्रह पूछा है, गीतिका की रचनाकार का नाम बताना है, प्रसाद निराला, पंत मुकुटधर पांडे। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही आंसर होगा गीतिका के रचनाकार जो हैं वह निराला हैं। कौन है? निराला, यानी कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर है, पंद्रह का सी बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नांकित में से किस कृति के लेखक नामवार से हैं? नामवार से हैं वह कौन सी वह कृति है जिसके लेखक नामवार से हैं? तो क्वेश्चन नंबर सोलह है, महत्वपूर्ण है और इसका सही आंसर है आपका दूसरी परंपरा की खोज आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह पूछा है, सुंदर है बेहग सुमन सुंदर, मानो तुम सबसे सुंदर तम में, कौन सा काव्य दोष है? इसमें आपके लिए काव्य दोष बताना है क्वेश्चन नंबर सत्रह में कौन सा काव्य दोष है? सत्रह में आपका सही आंसर होगा अधिक पदत्व, अधिक पदत्व विकल्प नंबर आपका एक राइट आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, तुच्छ मनुष्य की मित्रता शीघ्र ही समाप्त हो जाती है, भाव को व्यक्त करने वाली लोकोक्ति है। आपके लिए यहाँ पर वह लोकोक्ति कौन सी है यहाँ पर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का आपका जो सही आंसर होगा वह आपका ओछे की प्रीत बालू की भीत, ये जो है इसका अर्थ होता है तुच्छ मनुष्य की मित्रता शीघ्र ही समाप्त हो सकती है। क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस यहाँ पर क्या पूछा, निशा निमंत्रण की रचनाकार पूछा है आपसे यहाँ पर उन्नीस में, तो उन्नीस का सही आंसर क्या होगा? निशा निमंत्रण के जो रचनाकार हैं वह हैं हरिवंश राय बच्चन। कौन है? हरिवंश राय बच्चन आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बीस क्या पूछा गया है, तो क्वेश्चन नंबर 20 आपका यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं क्या है क्वेश्चन नंबर 20। वयम रक्षाम है, ये क्या है, ये आपके लिए बताना है, क्या है बताइए। क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर क्या होगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। वयम रक्षाम है तो आपका राइट आंसर है उपन्यास। क्या है उपन्यास, यानी कि विकल्प number D right answer. Question number 21 पूछा है, प्रत्यक्ष का विलोम क्या होगा, समक्ष, परोक्ष, विपक्ष, अदृश्य। तो क्वेश्चन नंबर आपका है यहाँ पर 21, 21 का सही आंसर होगा प्रत्यक्ष का विलोम होगा परोक्ष, बिल्कुल सही आंसर होगा विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 22 है, फा, फाड़ी नखन सौ आंतडिन रुधिर मवाद निकारी लेपति अपने मुखानी पे हर्षी प्रेतगण नारी। उपयुक्त काव्य पंक्तियों में कौन सा स्थायी भाव है? तो स्थायी भाव बताना है क्वेश्चन नंबर 22 में कौन सा स्थायी भाव है, तो 22 का राइट आंसर होगा जुगुप्सा। जुगुप्सा आपका राइट आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर 23 पूछा है, अजो तदयोना ही रयो श्रुति सेवत एक रंग अलंकार है, इसमें अलंकार बताना है श्लेष, उपमा, रूपक या उत्प्रेक्षा। तो 23 का सही आंसर है इसमें श्लेष अलंकार है। कौन सा अलंकार है? श्लेष अलंकार है। आपका विकल्प नंबर 1 यहाँ पर राइट आंसर है। नाट्य शास्त्र की प्रणेता कौन है, ये आपके लिए बताना है। भट्ट लोल्लट हैं, भट्ट नायक हैं, भरत मुनि हैं, अभिनव गुप्त हैं। तो क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर 24, 24 का सही आंसर है आपका भरत मुनि, यहाँ पर विकल्प नंबर बी सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 25 है, नासिकेतोपाख्यान के लेखक कौन है? नासिकेतोपाख्यान के लेखक बताना है, तो सभी के लिए पता होगा नासिकेतोपाख्यान, ये बहुत ही सरल क्वेश्चन है और सदल मिश्र आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर 26 इनमें से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द बताना है। यहाँ पर शुद्ध शब्द उज्ज्वल कौन सा सही होगा यहाँ पर आपके लिए बताना है। चार विकल्प इस प्रकार आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आपके लिए उज्जवल बताना है 26 में, तो आपका राइट आंसर है सही वर्तनी में इस प्रकार उज्जवल लिखते हैं, उ आधा जा आधा जा वा उल्ला, उज्जवल इस प्रकार लिखते हैं। अरे याया वर रहेगा याद किस विधा की, किस विधा की है ये रचना आपके लिए बताना है, किस विधा की रचना है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर यहाँ पर जो होगा वह क्या होगा राइट आंसर बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है आपसे। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 27 का बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने बताया है कि 27 का जो सही आंसर है सी राइट आंसर है यात्रा साहित्य। क्वेश्चन नंबर 28 पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा रेखा चित्र महादेव वर्मा का है। क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर बताइए यहाँ पर, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 28 है महत्वपूर्ण है और यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि क्या पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा रेखा चित्र महादेव वर्मा का नहीं है पूछा है आपसे, तो नहीं है में आपका 28 का सही आंसर है यहाँ पर मिंटो मेरा दुश्मन। मिंटो मेरा दुश्मन रेखा चित्र की लेखिका महादेवी वर्मा नहीं है। कौन है इसकी लेखक लेखिका लेखक कौन है? उपेंद्र नाथ अश्क। तो उपेंद्र नाथ अश्क आपके लिए याद रखना है, उपेंद्र नाथ अश्क इसके लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस पूछा है निम्नलिखित में से कौन सी रचना यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 28 में बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर 29 आपसे यहाँ पर पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना, निम्नलिखित में से कौन सी रचना महाकाव्य नहीं है। यहाँ पर आपके लिए दिख नहीं होगा महाकाव्य लिखा है, तो कौन सी रचना महाकाव्य नहीं है, तो उनतीस का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर, उनतीस का विकल्प नंबर डी यानी कि पल्लव। पल्लव सुमित्रा नंदन पंत का ये जो है क्या है, महाकाव्य नहीं है। और क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तीस देख लेते हैं, क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर तीस यहाँ पर देख लेते हैं। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर तीस। देखिए सूची एक का मिलान सूची दो से कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का चयन करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपके जो हैं इस प्रकार यहाँ पर आपको मिलाना है, मेल करना है। तो आपका क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर क्या है, तीस है, और तीस का सही आंसर यहाँ पर देख लेते हैं। कूट आपके लिए दिख नहीं रहे होंगे। क्या भूलूं क्या याद करूं के लेखक कौन है, तो यहाँ पर क्या भूलूं क्या याद करूं इसके जो लेखक हैं ये क्या है, हरिवंश राय बच्चन इसके लेखक हैं। यहाँ पर इस प्रकार देख सकते हैं। देखिए क्या भूलूं क्या याद करूं, तो यहाँ पर कूट में आपका बी राइट आंसर है तीस का बी। तो पहले का आपका यहाँ पर हो जाएगा तीसरा, तो यहाँ क्या भूलूं क्या याद करूं आत्मकथा है आवारा मसीहा, आवारा मसीहा क्या हो जाएगा, ये जीवनी है। फिर आपका क्या है तंत्रालोक से अंतरालोक तक, तो इसका दो हो जाएगा यात्रा साहित्य, और मेरा परिवार तो इसका हो जाएगा रेखा चित्र। इस प्रकार आपकी यहाँ पर जो है सूची सम्मिलित हो गई। क्वेश्चन नंबर इकतीस क्या पूछा है, फूल नहीं रंग बोलते हैं कि रचनाकार कौन है, तो इसकी रचनाकार बताना है। तो बत्तीस इकतीस का सही आंसर है फूल नहीं रंग बोलते हैं कि रचनाकार जो हैं वह हैं केदारनाथ अग्रवाल। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर बत्तीस पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है, तो यहाँ पर आपके लिए सही नहीं युग्म वाला बताना है, तो कौन सा नहीं है, तो आपका सही आंसर यहाँ पर जो होगा वह है आपका बत्तीस का राइट आंसर विकल्प नंबर सी, यानी कि आचार्य मम्मट मुक्तिवाद, मुक्तिवाद ये जो है आपका सही नहीं है, तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर है। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या पूछा है, यहाँ पर भी आपको जो है सूची एक का मिलान सूची दो से करना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तैंतीस दिया गया है और देख लेते हैं शुद्ध, यहाँ पर पूछा है शुद्ध द्वैतवाद के जो प्रतिपादक हैं वह कौन है, तो वह हो जाएंगे शंकराचार्य। और अद्वैतवाद के यहाँ पर विशिष्टता द्वैतवाद के जो प्रतिपादक हो जाएंगे कौन हो जाएंगे, विशिष्टता द्वैत के प्रवर्तक रामानुजाचार्य, यहाँ पर तो ये सही दिया गया है। और द्वैतवाद के कौन हो जाएंगे, द्वैतवाद के हो जाएंगे कौन, मध्वाचार्य जी। द्वैतवाद के मध्वाचार्य यहाँ पर सही दिया गया है। और अद्वैतवाद के वल्लभाचार्य, इस प्रकार आपके जो है सी राइट आंसर है। तो विकल्प नंबर सी में आपका इस प्रकार जो है सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर चौंतीस पूछा है कि प्रेमाख्यान काव्य परंपरा सूफी कवियों का मुख्य दर्शन है। सूफी कवियों का मुख्य दर्शन बताना है आपके लिए, तो चौंतीस का जो सही आंसर है वह क्या होगा, तो वह है आपका तसव्वुफ, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। पैंतीसवां क्वेश्चन पूछा गया है तो यहाँ पर असत्य कथन बताना है। ये चार विकल्प यहाँ पर दो यहाँ पर दिए गए हैं और दो विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं पैंतीस में। विकल्प आपका देख लेते हैं यहाँ पर कौन सा असत्य पूछा है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी, केशव रीति मुक्त धारा की कवि हैं, तो ये आपका जो है असत्य होगा। तो आपका पैंतीस का जो डी है वह राइट आंसर। रीतिबद्ध एक धारा की प्रमुख कवि हैं, रीतिबद्ध की हैं, रीति मुक्त की नहीं है, तो याद रखिए। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छत्तीस पूछा, हिंदी का प्रथम पत्र उदंत मार्तंड प्रकाशित होता था, दैनिक, मासिक, साप्ताहिक या त्रैमासिक। तो छत्तीस का जो सही आंसर होगा यह जो होता था साप्ताहिक था। कैसा था? साप्ताहिक। तो विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर है। निराला की कविता राम की शक्ति पूजा पर किस रचना पर सर्वाधिक प्रभाव है? रामचरितमानस, वाल्मीकि रामायण, साकेत या कृत्तिवास रामायण। तो सैंतीस का सही आंसर जो होगा कीर्तिवास, कृत्तिवास रामायण, आपका कृत्तिवास रामायण राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा कवि दूसरा सप्तक में सम्मिलित नहीं था? देखिए दूसरा सप्तक जो था इसमें सम्मिलित नहीं थे, कौन से कवि नहीं थे? तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस का जो सही आंसर होगा मुक्तिबोध। मुक्तिबोध ये जो है आपका विकल्प नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है। गजानन माधव मुक्तिबोध दूसरे तार सप्तक में सम्मिलित नहीं थे। और क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, निम्नलिखित में से निम्नांकित में से कौन सा काव्य ग्रंथ नहीं है? काव्य ग्रंथ नहीं पूछा है तो रसज्ञ रंजन जो है ये आपका काव्य ग्रंथ नहीं है, तो यह आपके लिए याद रखना है, यह एक आलोचना है। रसज्ञ रंजन विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर है। निम्नांकित में से किस पत्रिका के संपादक भारतेंदु हरिश्चंद्र थे? तो क्वेश्चन नंबर चालीस है और चालीस का सही आंसर होगा आपका वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर चालीस का आपका क्या है राइट आंसर? तो यहाँ पर चालीस का होगा सही आंसर आपका डी, यानी कि सुकवि आपका यहाँ पर राइट आंसर है। यहाँ पर आपकी कवि वचन सुधा जो है सही आंसर होगा। कवि वचन सुधा जो है वह राइट आंसर है। देखिए कवि वचन सुधा नामक पत्रिका अठारह सौ चौरासी में यह जो है बनारस से प्रकाशित हुई और बनारस ने इसके जो भारतेंदु हरिश्चंद्र इसके संपादक थे, संपादक थे। तो कवि वचन सुधा आपके लिए याद रखना है, अठारह सौ चौरासी ईस्वी से जो है बनारस से प्रकाशित हुई। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर इकतालीस है कि जय मयंक जस चंद्रिका की रचयिता का नाम बताना है। तो इकतालीस का सही आंसर सभी के लिए पता होगा, जय मयंक जस चंद्रिका के जो रचयिता हैं वह कौन है? तो इकतालीस का डी आंसर आपका सही आंसर है मधुकर कवि। मधुकर कवि आपका सही आंसर है। बयालीस क्या पूछा गया है कि संतन को कहा सीकरी सो काम है अभेक ना किसका है? तो यह आपके लिए बताना है। यह अभेक थन किसका है, ये आपके लिए ये कथन यहाँ पर लिखा है, यह कथन किसका है ये बताना है। तो क्वेश्चन नंबर बयालीस का आपका जो सही आंसर है वह क्या है राइट आंसर? तो संतन को कहाँ सीकरी सो काम कुंभनदास, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किस संवत में की थी? रामचरितमानस की रचना किसने की थी? गोस्वामी तुलसीदास जी ने। किस संवत में की थी? तो संवत सौ इकतीस आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चवालीस है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल का प्रवर्तक आचार्य किसे माना है? आचार्य केशवदास को, मतीराम को, चिंतामणि को या बिहारी को? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल का जो प्रवर्तक माना है वह माना है किसको? चिंतामणि को। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 45 देख लेते हैं और तब तक सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार वीडियो को लाइक कर लें। क्वेश्चन नंबर 45 है, निम्नलिखित शब्दों में से पुल्लिंग शब्द का चयन करना है। यहाँ पर कौन सा होगा पुल्लिंग शब्द? तो क्वेश्चन नंबर 45 है, चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं और इसका जो सही आंसर है 45 का वह है आपका राइट आंसर 45 का विकल्प नंबर एक यानी कि सूची पत्र। सूची पत्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। जय पराजय में कौन सा समास है ये आपके लिए बताना है। छियालीस का सही आंसर क्या होगा? जय पराजय में कौन सा समास है? तो छियालीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी यानी कि द्वंद्व। द्वंद्व आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, द्वंद्व आपका राइट आंसर है। सुधन आगतम में कौन सी संधि है? क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, तो ये तो सभी के लिए पता होगा। सुधन आगतम में स्वागतम में जो संधि है सैंतालीस का आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा डी यानी कि आपका सही आंसर क्या है? यण संधि आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अड़तालीस क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर अड़तालीस आपसे यहाँ पर पूछा गया है, कवित्त रत्नाकर की रचनाकार कौन है? कवित्त रचना कवित्त रत्नाकर की रचनाकार आपके लिए बताना है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा अड़तालीस का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी राइट आंसर है सेनापति, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर उनचास, अर्शछाप के प्रमुख कवि नंददास किसके शिष्य थे? नंददास किसके शिष्य थे ये आपके लिए बताना है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है किसके शिष्य थे? तो आपका उनचास का बी राइट आंसर है विट्ठलनाथ। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पचास पूछा है, कबीर वाणी के डिक्टेटर थे, यह अभिमत किस आलोचक का है? क्वेश्चन नंबर पचास का राइट आंसर बताइए, ये अभिमत बताना है किसका है ये अभिमत, तो क्वेश्चन नंबर पचास का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर? हजारी प्रसाद द्विवेदी, यानी कि विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन पूछा है, इनमें से कौन सा कवि अभिनय जयदेव की उपाधि से विभूषित है? अभिनय जयदेव की उपाधि से जो विभूषित हैं वह कौन है? तो आपका सही आंसर यहाँ पर होगा नंददास है, सूरदास, कुंभनदास या विद्यापति। तो विद्यापति आपका यहाँ पर सही आंसर है। मुक्त छंद की प्रेरणा कौन है? निराला, नागार्जुन, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा। तो बावन का आपका जो सही आंसर है बावन का वह आपका यहाँ पर मुक्त छंद की प्रेरणा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है। विकल्प नंबर एक सही आंसर। क्वेश्चन नंबर तिरपन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पर असत्य है? तो तिरपन का सही आंसर यहाँ पर असत्य कथन बताना है। तो भारतेंदु युग के पंत जो है भारतेंदु युग के कवि क्या हैं, कवि हैं, तो ये आपका जो पन जो कथन है ये कैसा है, असत्य है। तो विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर होगा।
क्या है राइट आंसर आपका? तिरपन का D right answer. Sumitra Nandan Pant Bharatendu युग के नहीं है कवि, बल्कि ये कब के हैं? छायावाद के हैं, प्रमुख कवि माने जाते हैं। और आपका यहाँ पर चौवन पूछा है, राम शब्द की तृतीय द्विवचन रूप क्या है? तृतीय द्विवचन रूप बताना है। तो क्वेश्चन नंबर चौवन का सही आंसर है आपका राम का, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा रामाभ्याम, यानी कि विकल्प नंबर एक सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पचपन है, महाकवि कालिदास किस अलंकार के लिए प्रसिद्ध हैं? उपमा, उत्प्रेक्ष, श्लेष, रूपक। तो क्वेश्चन नंबर आपका पचपन है और पचपन का सही आंसर है आपका यहाँ पर महाकवि कालिदास उपमा के लिए जाने जाते हैं, तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो छप्पनवा क्वेश्चन पूछा गया है वह पूछा है सूरदास किस उपन्यास का पात्र है, ये आपके लिए बताना है। सूरदास किस उपन्यास के पात्र? रंगभूमि, गबन, कर्मभूमि या मानस का हंस है। तो सूरदा, सूरदास जो हैं यह रंगभूमि प्रेमचंद द्वारा लिखित एक जो है बृहद उपन्यास है और इसके रंगभूमि के जो है आपके विकल्प नंबर एक यहाँ पर राइट आंसर होगा। बिल्कुल सही। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर दिया गया है संतावन की सूची एक को जो है सूची दो से यहाँ पर सम्मिलित करना है। तो बीसलदेव रासो, बीसलदेव रासो के जो रचयिता हैं वह कौन है? नरपति नाल्य हो जाएंगे, नरपति नाल्य। और यहाँ पर पृथ्वीराज रासो के कौन हो जाएंगे? तो सभी के लिए पता है पृथ्वीराज रासो के हो जाएंगे चंदबरदाई, परमाल रासो की जगनिक हो जाएंगे और खुमाण रासो की कौन हो जाएंगे? दलपति विजय। इस प्रकार आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। यहाँ पर बिल्कुल सही राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर यहाँ पर अंठावन पूछा गया है, निम्नलिखित में से सही शब्द छांटिए। कवित्री किस प्रकार लिखा जाता है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। बताइए तो कवित्री किस प्रकार लिखा जाता है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा बी में जो कवित्री इस प्रकार लिखा जाता है, बी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर उनसठ पूछा गया है कि निम्नलिखित में से सही वाक्य चुनिए। तो क्वेश्चन नंबर उनसठ में आपके लिए सही वाक्य चुनना है, कौन सा होगा सही वाक्य? तो उनसठ का सही आंसर है आपका यहाँ पर, यहाँ पर विकल्प number C right answer, Shri Krishna के अनेक नाम हैं, ये जो है आपका सही वाक्य है। क्वेश्चन नंबर साठ है, अंधे की लकड़ी से तात्पर्य है, अंधे की लकड़ी से क्या तात्पर्य है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है अंधे की लकड़ी से जो तात्पर्य है वह क्या है? तो आपका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर साठ का विकल्प नंबर डी, एक ही सहारा। क्वेश्चन नंबर इकसठ पूछा गया है आपसे यहाँ पर निम्नलिखित में से लोकोक्ति चुनिए। तो लोकोक्ति आपका यहाँ पर राइट आंसर है, लोकोक्ति चुनना है इकसठ में, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, ये आपकी लोकोक्ति है। क्या है? लोकोक्ति आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बासठ है, निम्नलिखित में से किस उपन्यास का कथानक भारत पाकिस्तान विभाजन पर आधारित नहीं है? देखिए नहीं पूछा है तो नहीं में आपका हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? कर्मभूमि। विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर, कर्मभूमि उपन्यास का कथानक जो है भारत पाकिस्तान विभाजन पर आधारित नहीं है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित ग्यारह वर्ष का समय किस विधा की रचना है? ये कहानी है, डायरी है, उपन्यास है, संस्मरण है। तिरसठ का सही आंसर आपके लिए यहाँ पर बताना है। तिरसठ का सही आंसर होगा आपका ये जो क्या है एक आपका यहाँ पर राइट आंसर है कहानी, यानी कि तिरसठ का ये आपका सही आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ पूछा है यशपाल की आत्मकथा है, तो कौन सी है यशपाल की आत्मकथा? चौंसठ का आंसर बताइए। नीड़ पर निर्माण, फिर सिंहावलोकन, मेरी जीवन यात्रा या मेरा जीवन प्रवाह है। तो क्वेश्चन नंबर चौंसठ का राइट आंसर है सिंहावलोकन, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ देख लेते हैं, यहाँ पर क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर पैंसठ। तो देखिए ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर पैंसठ कि रीतिकाल की विशेषताओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से एक विशेषता गलत है, उस विशेषता का चयन करना है। तो रीतिकाल की संबंध में कौन सी विशेषता गलत है? तो क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर पैंसठ, और पैंसठ का जो सही आंसर है वह होगा आपका विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? तो विकल्प नंबर पैंसठ का सी राइट आंसर है। क्या है कि रीतिकाल में प्रकृति का आलंबन रूप में वर्णन हुआ है, ये जो विशेषता है कैसी है, गलत है। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर है। रीतिकाल में जो है कवियों ने प्रकृति का जो चित्रण किया है उद्दीपन तथा अलंकारिक रूप में किया है, तो आलंबन रूप में नहीं किया है। क्वेश्चन नंबर आपका छियासठ पूछा है सैयद इब्राहिम का कवि नाम है, तो इनका कवि नाम पूछा है आपसे क्वेश्चन नंबर छियासठ में, तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा सैयद इब्राहिम का कवि नाम है क्या है, रसखान। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सड़सठ पूछा है लोग हैं लागी कवित्व बनावत, मोही तो मोरे कवित्व बनावत, इस काव्य पंथी की रचयिता का नाम आलम, घनानंद, द्विजदेव या इनमें से कोई नहीं। ये आपके लिए बताना है। तो आपका सड़सठ का यहाँ पर जो सही आंसर है इस काव्य पंक्ति के जो मतलब रचयिता पूछा है आपसे, तो सड़सठ का सी घनानंद आपका यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ पूछा है जूही की कली कविता को किस संपादक ने अपने पत्र में बिना प्रकाशित किए वापस कर दिया था? तो जूही की कली कविता को किस संपादक ने अपने पत्र में बिना प्रकाशित किए वापस कर दिया था? तो अड़सठ का सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी, यानी कि महावीर प्रसाद द्विवेदी। द्विवेदी आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। और क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर उनहत्तर पूछा है चौथा सप्तक में संकलित कवित्री हैं, तो शकुंत माथुर हैं या मणिका मोहिनी है, सुमन राजे, कीर्ति चौधरी हैं। तो चौथा सप्तक में संकलित कवित्री हैं, तो आपका राइट आंसर होगा उनहत्तर का विकल्प नंबर बी, यानी कि सुमन राजे। सुमन राजे आपका यहाँ पर सही आंसर है। आचार्य मम्मट ने काव्य गुण माने हैं, कितने माने हैं? क्वेश्चन नंबर सत्तर का आंसर बताइए।
आचार्य मम्मट ने बताना है। तो आपका राइट आंसर है सत्तर का बी यानी कि तीन। आचार्य मम्मट ने काव्य गुण माने हैं, कितने माने हैं? तीन माने हैं। तो जबकि भरत मुनि तथा दंडी ने काव्य गुण कितने माने हैं? दस माने हैं। और आचार्य वामन ने कितने माने हैं काव्य गुण? बीस माने हैं आचार्य वामन ने। क्वेश्चन नंबर आपका इकहत्तर है। यहाँ पर पूछा है इकहत्तरवा क्वेश्चन कि हिंदी के, हिंदी भाषा के उद्भव और विकास का सही क्रम चुनना है। तो हिंदी भाषा की उद्भव और विकास का जो सही अनुक्रम होगा या क्रम है वह विकल्प नंबर एक में आपका सही आंसर है। संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, शौरसेनी, पश्चिमी हिंदी और खड़ी बोली, ये जो है आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका बहत्तरवा पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम रूप है? तत्सम रूप है बताना है आपके लिए। अंधकार, अंधेरा, अंधियारा या रात। तो बहत्तर का जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर एक यानी कि अंधकार आपका यहाँ पर सही आंसर है। निम्नलिखित में से किस शब्द में उपसर्ग है? उपसर्ग कौन से शब्द में है आपके लिए बताना है। यहाँ पर तिहत्तर का सही आंसर क्या होगा? लालिमा में दशक, पराजय या कारीगर। तो आपका राइट आंसर है तिहत्तर का बी यानी कि पराजय। तिहत्तर का बी राइट आंसर है। पराजय में परा उपसर्ग है, बिल्कुल सही। परा का अर्थ होता है उल्टा, पीछे। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तिहत्तर हो गया है। चौहत्तरवा क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया है। तो यहाँ पर आपका दिया गया है क्वेश्चन नंबर चौहत्तर कि देवनागरी लिपि का विकास हुआ है, किससे हुआ है, ये आपके लिए बताना है। तो चौहत्तर का आपका जो सही आंसर होगा वह है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि देवनागरी लिपि का जो विकास हुआ है वह किससे हुआ है, तो ब्राह्मी लिपि आपका यहाँ पर सही आंसर है। बिल्कुल सही, ब्राह्मी लिपि राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, देखिए कि निम्न यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द है, कौन सा शब्द यहाँ पर दिख नहीं रहा है आपके लिए। कमल का पर्यायवाची नहीं है, कमल लिखा है आपका, कमल का पर्यायवाची नहीं है। तो पचहत्तर का आपका जो सही आंसर होगा वह है अमीय, अमीय आपका सही आंसर है। आ, आचार का विलोम शब्द है, आचार का विलोम बताना है तो सभी के लिए पता होगा, बहुत ही सरल क्वेश्चन है। आचार का विलोम होगा अनाचार, क्या होगा? अनाचार। यहाँ पर आपके जो है यहाँ पर शब्द दिख नहीं रहे होंगे थोड़ी से। तो क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, जिसकी आशा न की गई हो, की गई हो उसे आपके लिए यहाँ पर क्या बताना है, उसे कहा जाता है निराशा या उपेक्षा, अप्रत्या क्या है, अप्रत्याशित या असंभव। तो जिसकी आशा न की गई हो, तो आपका यहाँ पर सतहत्तर का जो राइट आंसर है वह है आपका सतहत्तर का बी यानी कि अप्रत्याशित आपका सही आंसर होगा। सतहत्तर का बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर अठहत्तर कि क्या पूछा गया है कि जिस पर यहाँ पर पूछा गया है जिस पर अनुग्रह किया गया हो, वाक्यांश के लिए प्रयुक्त एक शब्द यहाँ पर बताना है जिसके लिए, जिस पर अनुग्रह किया गया हो वाक्यांश के लिए एक शब्द कौन सा होगा? तो अठहत्तर का आपका सही आंसर होगा यहाँ पर अनुगृहीत। ये इस प्रकार जो विकल्प नंबर बी है वह आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर उन्यासी, निम्नलिखित शब्द, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर बताना है कि पताका का पर्यायवाची नहीं है। देखिए पताका इस प्रकार पताका लिखा है यहाँ पर, पताका का पर्यायवाची नहीं है। तो उन्यासी का आपका जो सही आंसर होगा पताका का प्रस्तर, ये जो है पर्यायवाची नहीं है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है मुझे चाँद चाहिए उपन्यास के लेखक हैं। अस्सी का राइट आंसर बताना है, मुझे चाँद चाहिए उपन्यास है और इसके जो लेखक हैं वह कौन है? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर अस्सी का सुरेंद्र वर्मा, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। टोपी शुक्ला के लेखक हैं, तो टोपी शुक्ला के जो लेखक हैं वह कौन है यहाँ पर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर इक्यासी का राइट आंसर क्या होगा? इक्यासी टोपी शुक्ला ये उपन्यास है और इसके जो लेखक हैं राही मासूम रजा, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। अरुण यह मधुमय देश हमारा, अरुण यह मधुमय देश हमारा, यह जो गीत है प्रसाद जी की किस कृति का है? ये गीत प्रसाद जी की किस कृति का है? झरना, ध्रुव स्वामिनी, लहर या चंद्रगुप्त। तो बयासी का आपका जो सही आंसर है बयासी का वह आपका यहाँ पर चंद्रगुप्त आपका राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही, चंद्रगुप्त राइट आंसर है। निम्नांकित में से कौन सा शब्द यहाँ पर सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? सूर्य लिखा है यहाँ पर तो सूर्य का पर्यायवाची नहीं है, कौन सा नहीं है? दिनकर, अमीय, दिवाकर या अंशुमाली। तिरासी का आंसर बताना है तो सूर्य का पर्यायवाची नहीं है पूछा तो अमीय आपका राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो यहाँ पर दिया गया है सी वह राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौरासी है अबलो नसानी अब न नसे हो पद के रचनाकार आपको यहाँ पर बताना है, रचयिता कौन है? तुलसीदास, सूरदास, कुंभनदास या गोविंद स्वामी। अबलो नसानी अब न नसे हो तो आपका राइट आंसर होगा चौरासी का विकल्प नंबर सी यानी कि तुलसीदास। क्या होगा? तुलसीदास। क्वेश्चन नंबर पचासी है करुण के रस राजत्व की प्रतिष्ठापन प्रतिष्ठापना किस ग्रंथ द्वारा की गई थी? वह ग्रंथ बताना है किस ग्रंथ द्वारा की गई थी। तो क्वेश्चन नंबर पचासी का सही, यहाँ पर आपकी जो थोड़ी सी पीडीएफ है जो आपकी <laughs> यहाँ पर थोड़ी सी जो हो गई कट गई है, इसलिए यहाँ पर दिख नहीं रहा है। करुण के रस राजत्व की प्रतिष्ठापना किस ग्रंथ द्वारा की गई थी? तो पचासी का सही आंसर है आपका क्या होगा? उत्तर रामचरित, उत्तर रामचरित आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। यहाँ पर आपका देख लेते हैं बहुत सही, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छियासी यहाँ पर आपका क्या दिया गया है तो देखिए ये है आपका क्वेश्चन नंबर छियासी।
पूछा गया है न कांतमपि निर्भूषम विभाति वनिता मुखम अभि अभिमत है, तो ये अभिमत बताना है किसका ये अभिमत है क्वेश्चन नंबर छियासी में। तो आपका यहाँ पर छियासी का राइट आंसर क्या होगा? ये है आचार्य भामह का। किसका है? आचार्य भामह आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर है आपका सतासी, अभिज्ञ शब्द का विलोम क्या होगा? अभिज्ञ का विलोम बताना है तो सत्तासी का आपका जो राइट आंसर है अभिज्ञ का होगा अनभिज्ञ। क्या होगा? अनभिज्ञ आपका यहाँ पर 125 क्वेश्चन पूरे कंप्लीट करेंगे यहाँ पर बहुत ही जल्दी से। ध्वज शब्द का अर्थ है, ध्वज का अर्थ बताना है तो अट्ठासी का सही आंसर क्या होगा? अट्ठासी का ध्वज का अर्थ बताना है तो आपका यहाँ पर होगा इनमें से कोई नहीं आपका सही आंसर है। बिल्कुल सही आपका इनमें से कोई नहीं राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर नवासी, अक्रूह रूप है, अक्रूह रूप है तो यहाँ पर नवासी में आपके लिए बताना है क्या होगा राइट आंसर। तो नवासी का सही आंसर होगा का, जो क्रा है धातु लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। तो ये इस प्रकार ये है आपका विकल्प नंबर एक जो है राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नब्बे पूछा है, मार्ग के दोनों तरफ वृक्ष हैं का संस्कृत में अनुवाद करना है, तो इसका संस्कृत में अनुवाद किस प्रकार करेंगे कि मार्ग के दोनों तरफ वृक्ष हैं, इसका संस्कृत में जो यहाँ पर अनुवाद करना है तो नब्बे का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, मार्गम उभयतः वृक्षः सन्ति, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक राइट आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर आपका है इक्यानवे, भविष्यत कहा के रचनाकार पूछा है, भविष्यत कहा के रचनाकार। तो पुष्पदंत हैं, स्वयंभू हैं, धनपाल हैं, सरहपा हैं। तो क्वेश्चन नंबर है इक्यानवे और राइट आंसर है आपका भविष्यत कहा कि रचनाकार धनपाल हैं, यानी कि विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। आचार्य भिखारीदास कृत प्रमुख काव्यशास्त्रीय ग्रंथ है, तो कौन सा है? काव्य प्रकाश है, काव्यंग प्रकाश, काव्य निर्णय या रस सारांश। तो बानवे का सही आंसर होगा यहाँ पर काव्य निर्णय, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तिरानवे, कामायनी को छायावाद का उपनिषद किसने कहा है? डॉक्टर नगेंद्र मुक्तिबोध या इंद्रनाथ मदान या शांतिप्रिय द्विवेदी। तो छायावाद का उपनिषद कामायनी को जो कहा है वह शांतिप्रिय द्विवेदी ने कहा है, तो डी राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर है चौरानवे, यहाँ पर क्या पूछा गया है? hindi sahitya के इतिहास ग्रंथ है, hindi sahitya का विमर्श के लेखक कौन है? hindi sahitya का विमर्श के जो लेखक हैं वह कौन है यहाँ पर बताना है। तो चौरानवे का आपका डी राइट आंसर है, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही चौरानवे का आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पंचानवे भी दिया गया है, क्या दिया गया है तो वह यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पंचानवे आपका क्या है, तो यहाँ पर सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है पंचानवे में, तो यहाँ पर सुमेलित कर लेते हैं पंचानवे में। यहाँ पर देखिए कालिदास की रचना यहाँ पर पूछा है, तो सभी के लिए पता होगा कालिदास की रचना है अभिज्ञान शाकुंतलम। फिर है माघ की रचना पूछा है, माघ की रचना कौन सी होगी, तो शिशुपाल शिशुपाल वधम आपका यहाँ पर राइट आंसर है। भवभूति द्वारा रचना इनकी रचना कौन सी है? तो उत्तर रामचरितम भवभूति की है। दंडी की जो रचना है तो दस कुमार चरियु आपका यहाँ पर सही, दस कुमार चरितम जो है इस प्रकार यहाँ पर रचनाएं पूछी गई हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर छियानवे, उज्ज्वल शब्द का सही संधि विच्छेद यहाँ पर बताना है। छियानवे का सही आंसर क्या होगा? उज्ज्वल, उज्ज्वल का संधि विच्छेद यहाँ पर बताना है तो आपका सही आंसर होगा उत धन ज्वल आपका जो है राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर संतानवे, पंचवटी शब्द में प्रयुक्त समास का नाम बताइए। पंचवटी में कौन सा समास है? तो सभी के लिए पता है पंचवटी में द्विगु समास है। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, सूची एक का सूची दो से सम्मेलन करना है यहाँ पर कूट की सहायता से। तो यहाँ पर दिए गए हैं कूट, मगर वह देखेंगे नहीं आपके लिए, तो इस प्रकार यहाँ पर यहाँ पर जो है क्या करना है, इसको सुमिलित करना है। तो यहाँ पर देख लेते हैं, देखिए इस प्रकार यहाँ पर आपका जो लट लकार है इसको वर्तमान काल और लोट लकार आज्ञानार्थक और आपका यहाँ पर लंग लकार जो है इसका भूतकाल और लट लकार का आपका हो जाएगा भविष्यत काल। इस प्रकार आपका जो है सम्मिलित हो गए। और क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर निन्यानवे की कलकत्ता में स्थित पोर्ट, पोर्ट विलियम कॉलेज के संस्थापक जो थे वह कौन थे? पोर्ट विलियम कॉलेज के संस्थापक है, तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि जॉन गिलक्राइस्ट आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका सौ पूछा है कि किशोरी लाल वाजपेयी कृत इंदुमती नामक कहानी सर्वप्रथम कब और कहाँ प्रकाशित हुई थी? ब्लर हो गया आपका ये क्वेश्चन थोड़ी सा, तो यहाँ पर सौ का सही आंसर होगा। देखिए किशोरी लाल गोस्वामी द्वारा कृत ये जो है इंदुमती कहानी है सर्वप्रथम कहानी, और ये कब और कहाँ पर प्रकाशित हुई थी? तो आपका सही आंसर होगा सन 1900 में सरस्वती में जो है यह प्रकाशित हुई थी, सरस्वती में। क्वेश्चन नंबर आपका 101 वा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, वह देख लेते हैं यहाँ पर क्या दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर है कि भारवि द्वारा रचित किरातार्जुनीयम का प्रधान रस क्या है? तो इसका प्रधान रस बताना है वीर रस, करुण रस, श्रृंगार रस या शांत रस। तो क्वेश्चन नंबर 101 का सही आंसर होगा आपका वीर रस। क्वेश्चन नंबर 102 क्या पूछा है? श्री हर्ष द्वारा रचित है नैषधीय चरित में किस रीति की प्रधानता है? इसमें रीति बताना है वह कौन सी रीति है जिसकी इसमें प्रधानता है नैषधीय चरित में, श्री हर्ष द्वारा रचित है। और क्वेश्चन नंबर 102 का राइट आंसर है आपका बी यानी कि वैदर्भी रीति। क्वेश्चन नंबर तीन पूछा है बृहत्तरी में कौन सा महाकाव्य नहीं आता है? तो किरातार्जुनीयम या नैषधीय चरितम या रघुवंशम या शिशुपाल वधम। तो जो बृहत्तरी है इसमें जो महाकाव्य नहीं आता है वह कौन सा है? तो रघुवंशम, डी राइट आंसर आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है चौरानबे, मति सॉरी एक सौ चारवा क्वेश्चन है, मति शब्द के षष्ठी एक वचन का रूप बताना है। तो मति का षष्ठी एक वचन क्या होगा?
मति का षष्ठी एक वचन पूछा है तो 104 का बी यानी कि मत्या सही आपका आंसर होगा। अवधि किस भाषा वर्ग की बोली है? अवधि बताना है, अवधि किस उपभाषा वर्ग की बोली है? तो क्वेश्चन नंबर 105 का सही आंसर होगा पूर्वी हिंदी। अवधि किस उपभाषा वर्ग की बोली है? तो पूर्वी हिंदी आपका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 106, निम्नलिखित में से कौन वीर गाथा काल की रचना नहीं है? तो वीर गाथा काल की रचना नहीं है पूछा है आपसे। संदेश रासक, जय वेंकट जसचंद्रिका, आलाखंड या भक्तमाल। तो आपके यहाँ पर सही आंसर है 106 का विकल्प नंबर डी भक्तमाल। भक्तमाल ये नाभादास कृत रचित ये भक्तिकाल, भक्तिकाल की रचना है। और यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 107, कृष्ण काव्यधारा के प्रवर्तक कौन है? कृष्ण काव्यधारा के प्रवर्तक सूरदास, स्वामी वल्लभाचार्य, नाभादास या चैतन्य महाप्रभु। क्वेश्चन नंबर 107 है और महत्वपूर्ण है, कृष्ण काव्यधारा के प्रवर्तक जो हैं स्वामी वल्लभाचार्य जी हैं। कौन है? वल्लभाचार्य जी हैं। और भक्ति मार्ग को पुष्टि मार्ग का नाम स्वामी वल्लभाचार्य जी ने ही दिया था, भक्ति मार्ग को पुष्टि मार्ग का नाम। तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है, तो तार सप्तक का यहाँ पर प्रकाशन वर्ष तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर होगा कि तार सप्तक का जो प्रकाशन वर्ष है सन 1943 है, 1943 ईस्वी। अज्ञेय की रचना है कुरुक्षेत्र, हरी घास पर क्षण भर, हुंकार या पवनदूत। अज्ञेय की रचना बताना है तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, देखिए आपका यहाँ पर सही आंसर है जो यहाँ पर बिल्कुल सही, हरी घास पर क्षण भर, विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है, ये अज्ञेय की रचना है। क्वेश्चन नंबर 110 पूछा है, अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध द्वारा लिखित काव्य ग्रंथ है, तो इनके द्वारा लिखित काव्य ग्रंथ कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 110 का सही आंसर बताना है। अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध द्वारा लिखित जो ग्रंथ है काव्य ग्रंथ चौखे चौपदी आपका सही आंसर होगा। नई कहानी पत्रिका का संपादक कौन था? नई कहानी पत्रिका का संपादक पूछा है आपसे, तो क्वेश्चन नंबर 111 का राइट आंसर है भैरव प्रसाद गुप्त, विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर यहाँ पर होगा। रामचरितमानस में कुल कितने कांड थे? तो कांड पूछा है, सभी के लिए पता होगा, बहुत ही सरल क्वेश्चन है। रामचरितमानस में कुल कितने कांड थे? तो 112 का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर सही आंसर क्या है? सी, सात कांड थे। कौन कौन से? बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदरकांड, लंका कांड और उत्तरकांड। क्वेश्चन नंबर आपका 113 क्या पूछा गया है? तो यहाँ पर 113 है, क्या है तो देख लेते हैं। नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नग पग तल में, किस रचनाकार की ये जो है पंक्ति है? क्वेश्चन नंबर 113 में आपके लिए बताना है ये जो पंक्ति है किस रचनाकार की है, तो जयशंकर प्रसाद आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 114 पूछा गया है, यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगा संयोगादृश निष्पत्ति को प्रतिपादित किया है, दंडी ने, भामह ने या बामन ने, भामह नहीं है, बामन ने या भरत मुनि ने या अभिनव गुप्त ने। तो क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर 114, राइट आंसर है बी, यानी कि भरत मुनि ने, बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कुवलयानंद के रचयिता कौन है? भामह है, दंडी है, पंडित राज जगन्नाथ, अप्पय दीक्षित हैं। क्वेश्चन नंबर 115 है और 115 का सही आंसर होगा अप्पय दीक्षित। कौन है? अप्पय दीक्षित आपका राइट आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर आपका 116 पूछा है, द्रग अरुझत टूटत कुटुम जुरत चतुर चित प्रीति और परती गांठ दुर्जन ये दई नई यह रीति में कौन सा अलंकार यहाँ पर बताना है? अलंकार कौन सा है? तो 116 का सही आंसर होगा कि इसमें जो अलंकार है वह असंगति अलंकार आपका राइट आंसर यहाँ पर विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह, एक सौ सत्रह क्वेश्चन है, धूमिल को किस काव्यकृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? साहित्य अकादमी पुरस्कार जो मिला था किसको? धूमिल को किस कृति पर? कल सुनना मुझे, सुदामा पांडे का प्रजातंत्र, संसद से सड़क तक या किसी पर नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का सही आंसर है कि सुदामा पांडे का प्रजातंत्र, ये जो है आपका सही आंसर है। इस पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था धूमिल जी को। निठल्ले की डायरी नामक काव्य हास्य व्यंग्य निबंध संग्रह के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर 118 है और 118 का सही आंसर होगा आपका निठल्ले की डायरी नामक काव्य हास्य व्यंग्य निबंध के संग्रह संग्रह के जो लेखक हैं वह हैं कौन? हरिशंकर परसाई। 18 का डी राइट आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर 19 क्या पूछा, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित नहीं है? देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो 119 का सही आंसर स्कंदगुप्त है, चंद्रगुप्त है, ध्रुव स्वामी भी है और करबला ये नहीं है, तो विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर है। करबला जो नाटक है प्रेमचंद जी द्वारा लिखित है, ये आपका जयशंकर प्रसाद द्वारा नहीं है। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 120 है, प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? प्रेमचंद, नागार्जुन, राही मासूम रजा या सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। 120 का सही आंसर बताना है और 120 का सही आंसर आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा 120 का विकल्प नंबर एक यानी कि प्रेमचंद्र ने। प्रेमचंद आपका यहाँ पर सही आंसर है। और इसका जो अधिवेशन हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? ये अधिवेशन लखनऊ में। कहाँ पर? लखनऊ, याद रखना है लखनऊ। और क्वेश्चन आपका यहाँ पर जो 121 पूछा है कि छायावाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस आलोचक ने किया है? क्वेश्चन नंबर 121 में बताना है। दो विकल्प में से ही आप बता दें तो छायावाद शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग किस आलोचक ने किया है, तो आपका 121 का सही आंसर होगा किसने किया है? मुकुटधर पांडे। मुकुटधर पांडे आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। मुकुटधर पांडे जिन्होंने यहाँ पर बताया है। यहाँ पर।
आपका जो है अब गद्यांश आ गया है तो पाँच नंबर का यहाँ पर जो है गद्यांश रहता है, यहाँ पर चार नंबर का गद्यांश है यहाँ से, तो वह गद्यांश आप देख लें, वह गद्यांश यहाँ पर नहीं बता रहे हैं, यहाँ पर बहुत बड़ा वह गद्यांश है, यहाँ पर देख लेते हैं क्या है, यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर गद्यांश तो देख लेते हैं, क्वेश्चन आंसर ही है। तो एक सौ बाईसवां क्या पूछा गया है, केशव कहीं ना जाए का कहिए, यह काव्य पंक्ति जो है किस रचनाकार की है। तो क्वेश्चन नंबर 122 में बताना है, ये जो पंक्ति है केशव कहिए ना जाए का कहिए, ये किसकी है, तो आपका राइट आंसर है तुलसीदास जी की यह पंक्ति है। क्वेश्चन नंबर 123 पूछा है, निम्नलिखित में से सत संत काव्य परंपरा के अंतर्गत न आने वाले कवि का नाम क्या है। तो वह कौन से कवि हैं जो संत काव्य परंपरा के अंतर्गत नहीं आते हैं, तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 123 का विकल्प नंबर डी यानी कि नंददास। नंददास आपका यहाँ पर सही आंसर है। ये एक सूची एक का सूची दो से यहाँ पर मिलान करना है यहाँ पर, तो मिलान किस प्रकार, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर कौन सा है 124, और यहाँ पर इतिहासकार हैं, यहाँ पर नामकरण दिए गए हैं, और यहाँ पर देख लेते हैं तो क्वेश्चन नंबर 124 आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो है आदिकाल को वीरगाथा काल क्या है, आदिकाल को क्या कहा है, तो वीरगाथा काल आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने क्या कहा है, आदिकाल, आदिकाल कहा है। और यहाँ पर राहुल सांकृत्यायन ने क्या कहा है, तो यहाँ पर राहुल सांकृत्यायन ने जो कहा है सिद्ध सामंत काल, ये तो आपका सही है। मिश्र बंधुओं ने क्या कहा है, मिश्र बंधुओं ने कहा है प्रारंभिक काल। इस प्रकार आपकी सुमिलित हो गई ये जोड़ी। यहाँ पर दिया गया है कि इत्यादि शब्द का सही संधि विच्छेद बताना है, इत्यादि आपका ये शब्द दिया गया है और इसका जो सही संधि विच्छेद होगा वह क्या होगा, तो 125वां क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, राइट आंसर होगा इत्यादि का इति धन आदि बराबर इत्यादि, ये आपका संधि विच्छेद होगा। और इसमें यण संधि है आपकी, ये आपके लिए याद रखना है, यण संधि होगी इत्यादि में। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर 125 क्वेश्चन जो है कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज़ इसी तरह की ये जो है प्रैक्टिस सेट आपके लिए लाए जाएंगे, तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।